नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे haryana ALM और Police Constable Result को लेकर और साथ ही सीईटी एग्ज़ाम डेट के ऊपर भी बात करेंगे। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो किसी भी गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए आप हमारा चैनल Netizen Tutor सब्सक्राइब करें। आइए दोस्तों, हम अपना वीडियो शुरू करते हैं। जून के आखिरी सप्ताह में सीईटी एग्ज़ाम होगा। हरियाणा सरकार कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट सीईटी अगले सप्ताह जारी कर सकती है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने एक दिन मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने एक दिन पहले अधिकारियों के साथ मीटिंग में पॉलिसी जारी करने के निर्देश दिए। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष भोपाल सिंह खादरी ने शुक्रवार को दैनिक सवेरा के पूछने पर जानकारी दी कि आगामी जून के आखिरी सप्ताह में सीईटी टेस्ट होगा। उन्होंने बताया, जैसे ही सीईटी पॉलिसी जारी हो जाएगी उसके बाद हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग पद विज्ञापित करेगा ताकि इच्छुक युवाएं को पता चल जाए कि किन पदों पर भर्ती होनी है और उनके लिए उसे सीईटी देना है। उन्होंने कहा कि पद विज्ञापित करने के बाद पंद्रह दिन का समय इच्छुक युवाओं को सीईटी के लिए पंजीकरण के लिए दिए जाएंगे ताकि सभी को टेस्ट में बैठने का मौका मिल जाए। उन्होंने बताया कि अभी तक लगभग आठ लाख पंजीकरण हो चुके हैं। तो दोस्तों, जून के आखिरी सप्ताह में आपका सीईटी होना है और उससे पंद्रह दिन पहले आपके रजिस्ट्रेशन होंगे सीईटी के लिए। लंबित पदों के परिणाम घोषित करने की योजना। दैनिक सवेरा के पूछने पर अध्यक्ष भोपाल सिंह खादरी ने बताया कि लंबित पदों के परिणाम घोषित करने की योजना बना ली गई है। एएलएम के तेरह सौ सात पदों का परिणाम आगामी पंद्रह मई तक जारी करने की उम्मीद है। आपका एएलएम का रिजल्ट पंद्रह मई तक आ जाएगा। इस समय दस्तावेजों की आंतरिक जांच चल रही है। मामला सिपाही महिला सिपाही के ग्यारह सौ और पुरुष सिपाही के पचपन सौ पदों का मामला हाईकोर्ट में लंबित है। नॉर्मलाइजेशन की जानकारी हाईकोर्ट को दे दी है। जब भी हाईकोर्ट से फैसला होगा उसके बाद ये परिणाम घोषित होंगे। आईटीआई के सत्तानवे कैटेगरी के लगभग बत्तीस सौ पदों में से दस कैटेगरी के लगभग तीन सौ पदों का परिणाम घोषित कर दिया है। उन्होंने बताया कि चूंकि ज्वाइनिंग पर अदालत की रोक है, इसीलिए आयोग की शेष पदों के परिणाम घोषित करने की योजना नहीं है। कुछ अन्य पदों के परिणाम लंबित हैं। तो दोस्तों, आपका एएलएम का तो पंद्रह मई तक आ जाएगा और पुलिस कांस्टेबल का जब कोर्ट का फैसला होगा तभी आपका रिज़ल्ट आएगा और आईटीआई का अभी उस पर स्टे लगी हुई है तो उसके अभी रिज़ल्ट नहीं आएंगे।
तो दोस्तों यही अपडेट आपको देनी थी और जैस जैसे ही हमें कोई और न्यूज़ मिलती है हम आपको तुरंत अपडेट करेंगे। उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर हमसे जुड़े रहें। धन्यवाद।